गुद्मारिंग स्टूइटल्स आज की क्लास में आप सब का स्वागत है मुझे उमीद है आप सब घर पे हैं और सेफ हैं तो चली शुरू करते हैं आज का हमारा टापिक हम लोग उने जाना कि इसिप्लिन क्या है आज हम लोग जानेंगे स्कूल सब्जेक्ट और डिसिप्लि इसके बारे में जानेंगे तो चली शुरू करते हैं आज का हमारा टापिक सबसे पहला पॉइंट है स्कूल सब्जेक्ट में देखिए डेवलप्मेंट ऑफ बेसिक स्केल्स और अवेर्नेस ठीक है यहां पर क्या हो है डेवलप्मेंट ऑफ बेसिक स्केल्स यानि कि बुनिय को पेशिक स्कोल और सब्सक्राइब चाहिंगे को घैअगे उढ अगर इंजिनेरिंग करना है तो सिर्फ उसी के बार में वो पढ़ेगा, कोई भी vocational course करेगा, लेकिन वो एक सारे subjects का general knowledge नहीं लेगा, उसमें और ज्यादा deep पढ़ेगा, और उसकी बार वो विशेश क्यान प्राप्त करेगा, और caution उसका विकास होगा, that means अगर वो doctor बनना चाहता है या चाहती है, तो definitely उसी stream में जाएगी और उसी में पढ़ेगा और उसके बार वो doctor कहला है, तो specialized किसी stream में जाके उसको पढ़ाई करना, उसके बार में जानना, उसे disciplinary subject कहते है, next is school subject में देखे, development of social citizens, यहाँ पर क्या हो रहा है, समाजिक नागरिकों का विकास, यहाँ पर generally सभी ही जाते हैं schools, और यहाँ पर क्या हो रहा है, development हो रहा है नागरिकों की, that means citizens जो है, वो हर एक जगह पर, आप देखेगा, सभी बच्चों को school बैसते ही नहीं है, school subject का क्या क नागरिकों का विकास, यानि कि अगर आप देखेगा, तो school levels में आपको social वाले जादे जादा यह पढ़ने को मिलता है, जैसे कि helping each other, फिर how to cross the road, तो कैसे plantation करना चाहिए, कैसे उसका seed germinate होता है, all these things, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, कि school subject, social citizenship को develop करता है, यानि कि नागरिकों को विकास, समाजिक नागरिकों का विकास करता है, ठीक है, next इसी में देखे, development of scholars, researchers, academic specialists, etc, यानि कि यह क्या करता है, विद्वानों, शोद करता हो, शैक्षनिक, विशेशक यह आधी का विकास करता है, यह जितने भी scholars है, scholars में तो जो research कर रहे हैं, researchers होते हैं, शोद करता होत करता है, उनको जादातर मदद करता है, उनको विकास, उनका विकास होता है, disciplinary में, next है, simple ideas and information, सरल विचार और जामकारी, school level पे आप देखेगा, school subjects में क्या होता है, कि सरल आइडियास, बन्हें, जो simple ideas होते हैं, उसे और informations को बताया जाता है, वहाँ पे, सिंपल ideas दिया जात है, कि क्या होता है, क्यों होता है, और उसके बाद, उसकी जानकारी दी जाती है, बस यह एक limit होता है, school subject में, यहीं आप देखेगा, discipline में क्या होता है, complex theory and educators, यहाँ पे कहें, चटिल, धाल और सिच्छा, यहाँ पे आप देखेगा, कि जितने भी complex theories होते हैं, यहाँ पे solve कर पड़ता थे और इसको, और साथी साथ यह educators भी रहते हैं, जो उन्हें मदद करते हैं, और वो भी समझाने, समझाते हैं, यह कहें, जटे सिधानत होता है, disciplinaries में, next है, school subject में, considering needs, wants of learner, including learners-centered teaching method, यानि की, जरूरतों परविचार और शिक्षाती के इंद्रित, सिक्षन विधिया शाबिल है, school subject में क्या है, चाहि सेंटर्ड जो knowledge है, वो दिया लादा, चाहि सेंटर्ड मतलब होता है, कि बच्चों के हिसाब से ही, उनको, पाई होती है, सिक्षन होती ही, वो दिया जाता है, और पहले क्या होता था, गुरू कुल सिस्टम में, या फिर पहले क्या होता था, जो गुरू बोलता था, वो teacher Center था, जो गुरू बोलता था, उसे बच्चों को करना पड़ता था, चाहे वो बच्चा Abil हो नहीं हो, उसे करना पड़ता था, but अभी क्या है, अभी ये child-centered हो गया है, बच्चों की ability, उनकी age, उनकी साह्म्फम था, यह सा कि चाइज सेंटर अब यहां शामिल किया गया है और वहीं हम देखते हैं डिसिप्लिवरीज पर क्या है कंटेंट्स और एंच फॉर देवलप्मेंट ऑफ डिफरेंट स्पेशलाइज स्केल अट कॉंप्लेक्स एंड वाइड लेविल ठीक है यहां पर क्या है जब यूज करें कंटेंट्स प्लीक्स के लिए व्यूस्था की जाती है यहां पर देख सकते है कि विभीन को जो भी विशिष्ट कोशल होता है उसको व्यापत स्थर पे विकास के लिए विवस्तित की जाती है ठीक है तो यह आज हमारा वीडियो है यह हमारा पार्ट वन है कल हमारा पार्ट टूर है और हम लोग फिर से देखेंगे कि स्कूल सब्सक्राइब क्या डिफरेंस है मुझे उ